Hello hello my dear students. Dear student, आज आप लोग के बीच में जो वीडियो है वो बहुत ही <clears throat> इम्पॉर्टेंट टॉपिक का है कि जैसे जैसे न्यू क्रिमिनल्स लॉ के इन्फोर्समेंट की डेट आती जा रही है, वैसे वैसे कोई ना कोई एक डिस्प्यूट बढ़ता जा रहा है। तो आज क्वेश्चन ये उठता है कि क्या थ्री न्यू क्रिमिनल्स लॉ एक जुलाई 2024 से लागू हो पाएंगे? इसी को लेकर आज आप लोग के बीच में ये वीडियो जा रहा है और इसको आप लोग पूरा देखते रहिए। एक एक चीज़ें आपको पूरी डिटेल में बताई जाएगी और ये बिल्कुल क्लियर किया जाएगा कि क्या इसका प्रॉपर आंसर है, क्या ये एक जुलाई से लागू होगा या अभी भी कोई डाउट है। तो डियर स्टूडेंट, I am Harsh Behari Srivastava, law experts, Pariksha refresher online law classes from Allahabad. जिन स्टूडेंटों ने अभी तक Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। एक बार आप Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लेते हैं तो आगे के जो भी वीडियो बनते हैं <clears throat> वो आपको आपके सिस्टम पर ऑटोमेटिक मिल जाते हैं। ये जो चैनल है ये पूरा लॉ के स्टूडेंटों से जुड़ा हुआ है। इसमें केवल लीगल इवेंट्स ही जाता है। जो स्टूडेंट जुडिशरी की तैयारी कर रहे हैं, चाहे वो हायर जुडिशल की हो, सिविल जज की हो, एपीओ की हो, उनके लिए ये बहुत ही यूज़फुल चैनल बनाया गया है। जैसा आप लोग को बराबर वीडियो में बताया जाता है कि थ्री न्यू क्रिमिनल्स लॉ एक जुलाई 2024 से लागू होने जा रहे हैं। बीच बीच में जो जो विवाद उठते हैं, जो जो क्वेश्चन अराइज होते हैं, जिसको लेकर कोई डाउट्स क्रिएट होते हैं, स्टूडेंटों के दिमाग में डाउट्स क्रिएट होते हैं, उस पर हम आप लोग को एक एक क्लेरिफिकेशन समय समय पर बताते रहते हैं। देखिए, जो न्यू क्रिमिनल्स लॉ है जो एक जुलाई 2024 से लागू होने जा रहे हैं, इस पर एक बार फिर से बहस छिड़ गई है। और बहस ये है, ये जो न्यू क्रिमिनल्स लॉ है, जब यह पार्लियामेंट में आया था, हाउस में ये आया था बिल के फॉर्म में, इस पर प्रॉपर बहस नहीं हुई थी, क्योंकि उस समय जो सेंट्रल गवर्नमेंट थी, यानी जो रूलिंग पार्टी थी, वो बम्पर मेजॉरिटी में थी, अपोजिशन बहुत ही कमज़ोर था और उस समय अपोजिशन के हंड्रेड से ज़्यादा एमपीज़ को सस्पेंड कर दिया गया था, यानी अपोजिशन का कोई रोल इसमें नहीं था इस पर। तो अब ये जुरिस्टिक लोगों का कहना है कि एक बार लोकसभा में और राज्यसभा में इस कानून पर तगड़ी बहस होनी चाहिए, क्योंकि अब हमारा जो विपक्ष है वो बहुत तगड़ा है और सत्तारूढ़ दल जो है वो गठबंधन की सरकार है। एक बार सत्तारूढ़ दल और विपक्ष इस मुद्दे पर हाउस में फिर से बहस करें और बहस करने के बाद अगर कोई संशोधन होता है तो उसको संशोधन करने के बाद तब इसको लागू किया जाए। दूसरा बात, क्या ये जो एक जुलाई से लागू होने जा रहा है, जिसमें गिने गिने दस बारह दिन बचे हुए हैं, क्या पूरा देश इसके लिए तैयार है? क्या ये कोर्ट में, पुलिस में, थाने में कोई जो ऑफिसर्स होते हैं, क्या पुलिस ऑफिसर पूरा रेडी है? एक जुलाई 2024 से अगर कोई केसेस होंगे तो उसको CrPC के जगह पर बीएनएसएस के द्वारा रजिस्टर करने के लिए पूरी सिस्टम रेडी है? जो कोर्ट में ऑलरेडी केस पेंडिंग है उनका क्या होगा? क्या वो CrPC से गवर्न होंगे वो बीएनएसएस से गवर्न होंगे, किससे गवर्न होंगे, इन सब बातों को लेकर एक जुरिस्टिक लोगों का समूह है जो इस बात के लिए गवर्नमेंट पर दबाव बना रहा है। ये रिक्वेस्ट भी किया जा रहा है कि इस कानून को अभी रोक दिया जाए, सस्पेंड कर दिया जाए। तो देखिए, हम आपको ये बताना चाहते हैं, ये कानून जो बना हुआ है ये हाउस से, दोनों हाउस से पास हुआ है, प्रेसिडेंट के सिग्नेचर हुए हैं और इसके साथ साथ इस कानून से जो जो लोग जुड़े हुए हैं, सबसे पहले तो पुलिस एजेंसी जुड़ी हुई है, चाहे वो सिविल पुलिस हो, चाहे सीबीआई हो, चाहे ईडी हो, उन लोगों को ऑलरेडी ट्रेनिंग दी जा रही है, काफ़ी स्टेट में ट्रेनिंग पूरी भी हो गई है। और जजेस हैं, उन्होंने भी अपनी पूरी प्रिपरेशन कर रखी है। लॉ के स्टूडेंटों हैं, उनको समय समय पर पूरी जानकारी दी जा रही है। तो गवर्नमेंट की ओर से तो पूरी तैयारी कर ली गई है कि 1 जुलाई 2024 से इसे लागू किया जाएगा। और देखिए, आपको बताना चाहते हैं, इन सब जितने भी डाउट्स थे उन सारे डाउट्स पर सेंट्रल मिनिस्टर जो लॉ मिनिस्टर्स हैं, मिस्टर अर्जुन राम मेघवाल जी, उन्होंने एक अपना स्टेटमेंट दिया है कि सरकार ने पूरी तैयारी कर लिया है और 1 जुलाई 2024 से ये कानून पूरे भारत में लागू हो जाए।
एक जुलाई से जो तीनों हमारे नए कानून लागू हो रहे हैं, ये इंडियन पेनल कोड की जगह bharatiya nyay sanhita, क्रिमिनल प्रोसीजर कोड की जगह भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता और इंडियन EVIDENS एक्ट की जगह भारतीय साक्ष्य अधिनियम, ये एक जुलाई से लागू हो जाएंगे। और तीनों बहुत अच्छे लॉ हैं जो अभी लागू होने वाले हैं। ये वर्तमान परिस्थितियों के अनुसार जिसमें टेक्नोलॉजी का इनपुट भी है, टाइमलाइन का प्रावधान भी है, जैसे बहुत इनोवेटिव आइडियाज भी इस तीनों नए लॉज में हैं, जैसे जीरो एफआईआर का इसमें एक बहुत इनोवेटिव आइडियाज है, एक कम्युनिटी सर्विस का भी इसमें बहुत इनोवेटिव आइडियाज है, बहुत अच्छे।
इसके साथ साथ अभी एक दो हफ्ता पहले की बात है, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट में एक रिट आई थी, वो Pariksha Refresher यूट्यूब चैनल पर वो वीडियो पड़ा हुआ है, आप लोग देख सकते हैं। उस पर ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने जो पीआईएल फाइल किया था इस कानून को सस्पेंड कराने के लिए, रुकवाने के लिए, उसमें तो कोर्ट इतना सख्त हो गया था कि कोर्ट ने पिटिशनर को ये बोला कि आप अपनी रिट को वापस लेंगे या रिट को सुनने के बाद आपकी रिट डिसमिस करके आपके ऊपर पेनाल्टी भी लगाई जाए। तो पिटिशनर ने अपनी रिट को वापस ले लिया था और ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि ये कानून 1 जुलाई 2024 से लागू किया जाए, ये कानून लागू होना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। तो देखो डियर स्टूडेंट, आज की डेट में हम आपको ये क्लियर कर देना चाहते हैं कि ये कानून 1 जुलाई 2024 से लागू होने जा रहा है, कोई भी इसमें रुकावट नहीं है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी इसको रोकने से मना कर दिया है। इसके साथ साथ ये पार्लियामेंट से पास हुआ है और प्रेसिडेंट के सिग्नेचर हुए हैं, सारे लीगल फॉर्मेलिटीज़ को पूरा किया गया है। इसलिए आप लोग बिल्कुल रेडी रहिए। चंद दिन जो 10-12 दिन बचे हैं, इसके बाद जो आईपीसी है वो रिप्लेस हो जाएगी, वो अब आप लोग की bharatiya nyay sanhita के नाम से जानी जाएगी, जिसको बीएनएस कहते हैं।
CrPC रिप्लेस हो जाएगी, हट जाएगी, उसके जगह पर भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता बीएनएसएस बना है। जो इंडियन EVIDENS एक्ट है वो रिप्लेस होगा, उसके जगह पर भारतीय साक्ष्य अधिनियम बना हुआ है। यानी जो तीनों नए कानून हैं वो 1 जुलाई 2024 से लागू हो जाएंगे। और जो आने वाला एग्जामिनेशंस है वो अब आप लोग का नए कानून से होगा। जो बिहार का एपीओ है, सिविल जज है, यूपी का एपीओ सिविल जज है, या जो भी स्टेट की जुडिशरी है, जो भी वैकेंसी आएगी वो ध्यान रखिएगा। अब वो वैकेंसी में जो आप लोग का सिलेबस होगा क्रिमिनल लॉ का, वो क्रिमिनल लॉ का आप लोग का सिलेबस होगा बीएनएस, बीएनएसएस और बीएसए, ये तीन कानून आप लोग को पढ़ने हैं। पुराने कानून अब ख़त्म हो जाएंगे, 30 जून 2024 को ख़त्म हो जाएंगे, 1 जुलाई से ये लागू होंगे। तो आप लोग अपनी तैयारी पढ़ाई पूरी ज़ोरों शोरों से, आपको बराबर समझाया जाता है कि आप अपनी पढ़ाई को ज़ोरों शोरों से नए क्रिमिनल लॉ से करिए। जिन स्टूडेंटों को नया क्रिमिनल लॉ का स्टडी मटेरियल चाहिए वो सब्जेक्टिव फॉर्म में स्टडी मटेरियल भी ले सकते हैं। जिसको एमसीक्यू चाहिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन, वो भी ले सकते हैं। ये दोनों हिंदी मीडियम, इंग्लिश मीडियम दोनों में रेडी है। जिस भी मीडियम में आप लेना चाहते हैं उस मीडियम में इसको आप मंगा सकते हैं। देखिए कैसे इसको मंगाएं, आप लोग को बताना चाहते हैं कि ये दो व्हाट्सअप नंबर दिए गए हैं। इन दो व्हाट्सअप नंबर में से किसी भी नंबर पर आप अपना पोस्टल एड्रेस सेंड करेंगे। जब आपका पोस्टल एड्रेस आ जाएगा तब आपको कोचिंग का क्यूआर कोड जाएगा और कोच, कोच, क्यूआर कोड पर आपको पेमेंट जमा करना होगा जो बुक की प्राइस है। इसके बाद आपके द्वारा बताए गए पोस्टल एड्रेस पर इसका जो पैकेट है वो आपको भेजा जाएगा। तो देखिए ये पोस्टल एड्रेस भेजने का आप लोग को व्हाट्सअप नंबर है। और दूसरा डियर स्टूडेंट आप लोग को बताना चाहते हैं 20 जून 2024 से रात में 8 बजे आप लोग के लिए न्यू बैचेज स्टार्ट हो रहे हैं, न्यू बैचेज क्रिमिनल लॉ के। और ये जो बैचेज हैं न्यू बैचेस, ये 20 जून से स्टार्ट हो रहे हैं, ट्वेंटी जून एट पी एम पर। और ये जो बैच हैं ये गूगल मीट पर आप लोग को चलेंगे, आप लोग को लाइव क्लास मिलेगी, लाइव क्लास के बाद रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगा। तो कल जो पेपर स्टार्ट हो रहा है वो B N S S, B N S S थोड़ा लेंदी पेपर है, ये समझने का है, टेक्निकल पेपर है, ये CrPC को रिप्लेस करके बना हुआ है, प्रोसीजर लॉ है, ये थोड़ा सा डिफ़िकल्ट पेपर होता है। इसको पहले आप लोग को कल से ये बैच में स्टार्ट होगा। तो जो student Pariksha refresher online law classes पर new criminal law के बैचेस को लेना चाहते हैं तो यही दो व्हाट्सअप नंबर पर वो अपना आधार कार्ड भेजेंगे। जब आपका आधार कार्ड आ जाएगा तो आपको कोचिंग का क्यूआर कोड भेजा जाएगा। क्यूआर कोड पर आप अपनी फ़ीस को डिपॉजिट करेंगे। इसके बाद आपको बैच में ले लिया जाएगा। देखिए जो गूगल मीट की लिंक है वो बैच पे जाती है, जिस बैच में आप जोड़े जाएंगे, और उस लिंक पे आप क्या करेंगे, प्रेस करेंगे, क्लास में आ जाएंगे, क्लास लाइव मिलेगी। लाइव के बाद आपको रिकॉर्डेड वीडियो मिलेगा और जो रिकॉर्डेड वीडियो होता है ये लाइव लाइफ टाइम तक आपके पास रहता है। और ये जो बैचेज है इसमें प्री मेंस दोनों के क्लास आपको मिलेंगे। और इस समय ये डिस्काउंट बैच के रूप में स्टार्ट किया जा रहा है, बहुत ही नॉमिनल फीस के साथ स्टार्ट किया जा रहा है। आप लोग इसके हिस्सा बन के अपनी क्लास को लेकर अपने नोट्स को प्रिपेयर करें ताकि आगे के आने वाले एग्जामिनेशंस में जो भी एग्ज़ाम हो आपके पास पहले से इसके सारे नोट्स, इसके सारे स्टडी मटेरियल आपके पास रहे। Thank you my dear student.